हेलो दोस्तों, Drishti PCS यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। मैं हूं गीतांजलि। आज हम यहाँ पर बिहार राज्य के पिछले एक हफ्ते कौन सी खबरें थी जो महत्वपूर्ण थी, जिन पर मानचित्र पर आधारित सवाल फ्रेम किए जा सकते थे, उन पर चर्चा करेंगे। आज के इस सेशन को शुरू करने से पहले आपके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना है। दृष्टि आईएएस ने अड़सठवीं बीपीएससी को ध्यान में रखते हुए जीएस के लिए अपने कोर्स की लॉन्चिंग की है, जिसका जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इससे जुड़ी और भी जानकारी के लिए आप दृष्टि आईएएस के लिंक में दिए हुए नंबर पर जाकर संपर्क कर सकते हैं। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं और आज के सेशन की शुरुआत करेंगे हम पिछले सेशन के अभ्यास प्रश्न से। पिछले सेशन में आपसे एक अभ्यास प्रश्न पूछा गया था जिसमें सवाल था, करकट जलप्रपात बिहार के किस जिले में स्थित है? इसके ऑप्शन थे कैमूर, नवादा, गया, बेगूसराय। तो लगभग सभी बच्चों ने इसका सही जवाब दिया था, यानी करकट जलप्रपात बिहार के कैमूर जिले में स्थित है। ऑप्शन ए इसका सही जवाब होगा, कैमूर। तो चूंकि ये मानचित्र बेस्ड सेशन है तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि कैमूर की स्थिति बिहार के मैप में कहाँ पर है। तो आइए देखते हैं बिहार का मैप। तो यह है बिहार का मैप जो कि जिलेवार है। तो यहाँ पर कैमूर की स्थिति देखेंगे कि कैमूर बिहार के मैप में कहाँ पर स्थित है। तो कैमूर यह है जो रोहतास के साथ अपनी सीमा साझा करता है और एक अन्य जिले बक्सर के साथ भी अपनी सीमा साझा करता है। इसके अलावा कैमूर उत्तर प्रदेश यानी एक अन्य राज्य के साथ भी अपनी सीमा यहाँ पर साझा करता है। तो कैमूर की लोकेशन हमने देख लिया, यहीं पर है करकट जलप्रपात। तो चलिए आज के सेशन की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं पहले सवाल को और सवाल पर आधारित एक खबर को कि किस खबर के जरिए हमने इस सवाल को फ्रेम किया है। खबर है कोसी नदी में सफाई के कारण यह चर्चा में आ गई है। तो नदियां यहाँ पर चर्चा में है, इसलिए नदी पर सवाल फ्रेम किया गया है। सवाल क्या है? निम्नलिखित में से कौन सी नदी अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा नहीं करती है? ऑप्शन क्या है? कमला नदी, कोसी नदी, बागमती नदी, सोन नदी। आपको बताना है कि ये चार नदियां दी हुई हैं, अभी इसे मैप में भी दिखाएंगे, उससे इसकी पुष्टि भी करेंगे। इन चार नदियों में से कौन सी नदी है जो किसी अन्य देश के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करती? क्योंकि यहाँ पर पूछा गया है अंतर्राष्ट्रीय सीमा, यानी किसी अन्य राष्ट्र के साथ कौन सी नदी है जो अपनी सीमा साझा नहीं करती है। तो आइए देखते हैं चारों नदियों की लोकेशन को। नदी में सबसे पहले देखेंगे कमला, कोसी, बागमती और सोन नदी को। तो मैप में, बिहार के मैप में इन नदियों की लोकेशन देखेंगे तो यह है बिहार का मैप। इनमें इन चारों नदियों की हम लोकेशन देखते हैं। तो जिसमें है कमला, कोसी, बागमती और सोन नदी।
हम सभी जानते हैं कि इन चारों नदियों की लोकेशन में आप देख पा रहे होंगे, बागमती नदी नेपाल से होकर आती है, कमला नदी भी नेपाल से होकर आती है और कोसी नदी भी नेपाल से होकर बिहार में प्रवेश करती है। वहीं यदि हम सोन नदी के बारे में बात करें तो सोन नदी दरअसल राज्यों से होकर आती है, यानी यह मध्य प्रदेश से होकर उत्तर प्रदेश में प्रवेश करती है और उसके बाद यह बिहार में प्रवेश करके आगे जाकर गंगा नदी से मिल जाती है। यानी यहाँ पर सोन नदी ही वह नदी है जो विभिन्न राज्यों से होकर आती है, ना कि राष्ट्र से या अन्य किसी देश से। तो आप देख पा रहे होंगे यह है कमला की लोकेशन जो नेपाल से होकर बिहार में प्रवेश कर रही है। इसके साथ ही कोसी नदी भी, बागमती नदी भी नेपाल से होकर बिहार में प्रवेश करती है, जबकि सोन नदी आप देख पा रहे होंगे कि यह उत्तर प्रदेश से होकर बिहार में प्रवेश करती है। तो इस सवाल के यदि सही जवाब की बात करेंगे कि कौन सी नदी है जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा नहीं करती, तो ऑप्शन डी सोन नदी इसका सही जवाब होगा, जिसे हमने मैप में देख भी लिया है। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ और अगले सवाल की खबर देखते हैं कि कौन सी खबर खबर के बेस पर सवाल बनाया गया है। खबर है बिहार में रिजर्व लीव डॉक्टरों की नियुक्ति होगी। दरअसल बहुत सारे ऐसे हॉस्पिटल्स हैं, गवर्नमेंट हॉस्पिटल हैं, जहां पर डॉक्टरों की कमी देखी जा रही थी। तो इस कमी को पूरा करने के लिए, ताकि हॉस्पिटल में अब लगातार डॉक्टर्स उपलब्ध रहें, इसके लिए रिजर्व लीव डॉक्टर्स की यहाँ पर नियुक्ति की जा रही है। प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा से कथन बिहार की मिट्टी के संदर्भ में सही है या है? चूंकि यह खबर बिहार के संदर्भ में है इसलिए सवाल बिहार से लिया गया है। हमारे कथन क्या है, बिहार के पश्चिमी चंपारण वाले इलाके में पर्वतपदी या अवशिष्ट मिट्टी पाई जाती है। दूसरा कथन है, लाल व पीली मिट्टी बिहार के दक्षिण और कुछ दक्षिण पूर्वी जिलों में पाई जाती है। कूट क्या है, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक और ना ही दो। यहाँ पर सवाल महत्वपूर्ण रूप से पूछा गया है बिहार की मिट्टी के संदर्भ में, तो यहाँ पर हमें जानना जरूरी हो जाता है कि ये दोनों कथन क्या बिहार की मिट्टी के संदर्भ में सही है या नहीं। यदि हम पहले कथन पर चर्चा करें, यानी बिहार के पश्चिमी चंपारण वाले इलाके में पर्वतपदी या अपशिष्ट मिट्टी पाई जाती है या नहीं, तो यह कथन बिल्कुल सही हो जाएगा। और यदि दूसरे कथन के बारे में चर्चा करें कि लाल मिट्टी या पीली मिट्टी, यानी लाल मिट्टी और पीली मिट्टी बिहार के दक्षिण और कुछ दक्षिण पूर्वी जिलों में पाई जाती है, तो यहाँ पर दोनों कथन सही हो जाएंगे, यानी बिहार के मिट्टी के संदर्भ में ये दोनों कथन सही हैं। तो आइए सबसे पहले मैप में इनकी लोकेशन देखते हैं। यदि पर्वतपदी मिट्टी या अपशिष्ट मिट्टी की बात करें तो यह इलाका इसका यह वाला है, यानी पश्चिमी चंपारण के संदर्भ में यह बात बिल्कुल सही हो जाएगी। यह कौन सी मिट्टी है, अवशिष्ट मिट्टी या पर्वतपदीय मिट्टी। वहीं यदि हम लाल और लाल लाल और पीली मिट्टी की बात करें तो यह लोकेशन लाल पीली मिट्टी का है, यानी यह कथन भी बिल्कुल सही है, जिसमें इसके कुछ दक्षिण दक्षिण वाले जिले और कुछ दक्षिण पूर्व वाले जिले शामिल हैं। तो ये कौन सी मिट्टी है, लाल और पीली मिट्टी।
यानी बिहार की मृदा के संदर्भ में यहाँ दोनों कथन सही हैं, तो ऑप्शन सी एक और दो दोनों इसका सही जवाब होगा। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ और अगली खबर देख लेते हैं। अगली खबर है, कमला नदी पर हर साल बनाए जाने वाले चचरी पुल चर्चा में है। दरअसल कमला नदी को कमला नदी की दो धाराएं हैं, तो इनको आपस में जोड़ने के लिए एक गांव है जो हर साल चचरी पुल बनाता है, लेकिन जब बाढ़ आ जाती है तो यह पुल नष्ट हो जाता है, लेकिन वापस से फिर नवंबर दिसंबर के साथ सितंबर अक्टूबर के आसपास यहाँ पर फिर से पुल का निर्माण करने लगते हैं लोग। इस वजह से यह पुल और यह नदी चर्चा में है। प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा से कथन कमला नदी के बारे में सही नहीं है और है? याद रखिएगा, सही नहीं के संदर्भ में यहाँ पर कथन पूछा गया है। कथन क्या है हमारे? यह दक्षिण बिहार की प्रमुख नदियों में से एक है। दूसरा कथन है कि यह मधुबनी से होते हुए बिहार में प्रवेश करती है। और हमारे कूट क्या है? केवल एक, केवल दो, एक और दो, दोनों, ना तो एक और ना ही दो। यहाँ पर आप गैस ही कर सकते हैं, यदि मधुबनी जिले के बारे में बात चल रही है, यानी मधुबनी जिला बिहार के उत्तरी जिलों में शामिल है। और यहाँ पर क्या कहा गया है कि यह दक्षिण बिहार की प्रमुख नदियों में से एक है, यानी यहाँ पर कोई एक कथन गलत जरूर होगा, क्योंकि मधुबनी उत्तर में है और यह पहला कथन दक्षिण दक्षिण वाली नदियों के संदर्भ में पूछा गया है। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि कमला नदी का लोकेशन कहाँ पर है, यह बिहार राज्य में किस लोकेशन में आती है, ताकि आप बता पाएंगे कि इनमें से कौन सा कथन दरअसल सही है या सही नहीं है। आइए सबसे पहले देखेंगे कमला नदी। तो यह है बिहार का मैप। सामान्य रूप से नदियां बिहार में कहाँ पर हैं या मुख्य नदियां कौन कौन सी हैं बिहार की, उसी मैप को हमने यहाँ पर लिया है। यह है कमला नदी जो नेपाल से होकर बिहार में प्रवेश करती है। यदि हम देखें कि यह कमला नदी का लोकेशन बिहार के किस हिस्से में है, तो आप जानते हैं कि यह है पूर्वी हिस्सा, यह है पश्चिमी हिस्सा, उत्तरी हिस्सा और यह है दक्षिणी हिस्सा। तो यहाँ पर कमला नदी की यदि हम लोकेशन देखें तो यह बिहार के उत्तरी हिस्से की तरफ आता है, यानी यहाँ पर पहला कथन हमारा गलत हो जाएगा, क्योंकि पहले कथन में क्या है कि यह नदी बिहार की दक्षिण बिहार की नदियों में से एक है, तो यहाँ पर पहला कथन हमारा गलत है। दूसरा है यह मधुबनी से होते हुए बिहार में प्रवेश करती है। तो आइए कमला नदी को हम बिहार के मैप में देख लेते हैं। एक अन्य मैप में यह है बिहार का मैप जिसमें नदी की लोकेशन भी दिखाई गई है। बिहार के यदि कमला नदी के बारे में बात करें तो यह है कमला नदी और यह मधुबनी से होते हुए बिहार में प्रवेश करती है, जिसे एक और मैप में देख लेते हैं हम जूम करके। तो यह है मधुबनी जिला और यह है कमला नदी, यहाँ पर यहाँ से होकर यह बिहार में प्रवेश करती है, यानी मधुबनी जिले से होकर यह बिहार में प्रवेश करती है। यह कथन बिल्कुल सही हो जाएगा। तो यहाँ पर दूसरा कथन हमारा सही हो जाएगा, क्योंकि पूछा गया है कि कौन सा कथन सही नहीं है, तो यहाँ पर पहला कथन सही नहीं है, यानी केवल एक इसका सही जवाब होगा। हमने देख भी लिया कि यह मधुबनी जिले से होकर बिहार में प्रवेश कर रही है। तो आइए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ और अगली खबर देखते हैं।
अगली खबर है, सहरसा जिले में senior state weight lifting championship शुरू की गई थी, जो अब की समाप्त हो गई है। प्रश्न है, सहरसा जिला बिहार के किस प्रमंडल या डिवीजन के अंतर्गत आता है? हमारे ऑप्शन है तिरहुत, मगध, सारण या कोसी। तो प्रमंडल में जानने के लिए कि कौन सा जिला किस प्रमंडल के अंतर्गत आता है, इसके लिए हमें क्या देखना होगा, प्रमंडल वाला मैप। चूंकि पूछा गया है सहरसा जिला के संदर्भ में, तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि बिहार के मैप में सहरसा जिले की लोकेशन कहाँ पर है। तो सहरसा जिले को देखने के लिए सबसे पहले देखेंगे बिहार के मैप को, जिसमें जिलेवार बताया गया है, जिसमें सहरसा की लोकेशन है यह। सहरसा मधुबनी, सुपौल, मधेपुरा, खगड़िया और दरभंगा के साथ अपनी सीमा साझा करता है। चूंकि यहाँ पूछा गया है कि यह किस प्रमंडल के अंतर्गत आता है, तो आइए सबसे पहले प्रमंडल वाले मैप में सहरसा की लोकेशन देखते हैं। यह है प्रमंडल वाला मैप, देख पा रहे होंगे आप, और यहाँ पर है सहरसा की लोकेशन, जो बिहार के कोसी प्रमंडल के अंतर्गत आता है। यानी यहाँ पर जवाब क्या होगा, सही जवाब क्या होगा सहरसा के संदर्भ में कि सहरसा बिहार के कोसी प्रमंडल के अंतर्गत आता है और कोसी प्रमंडल के अंतर्गत ही अन्य दो जिले भी शामिल हैं जो सहरसा के अतिरिक्त हैं, जो कौन कौन से हैं, सुपौल और मधेपुरा। यानी कोसी प्रमंडल में तीन जिले आते हैं। तो यहाँ पर यदि हम सहरसा के संदर्भ में सही जवाब को देखें तो ऑप्शन डी कोसी इसका सही जवाब होगा, क्योंकि यह सहरसा जिला कोसी प्रमंडल के अंतर्गत आता है। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ और अगली खबर देख लेते हैं। अगली खबर है, बिहार की मोतिहारी सिवान प्रदूषण फैलाने में देश भर में सबसे आगे हैं। दरअसल केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड बोर्ड ने अभी एक वापस से रिपोर्ट जारी की है, जो स्टेट वाइज जारी की है, जिसमें बिहार के मोतिहारी और सिवान को प्रदूषण फैलाने के मामले में देश भर में सबसे यहाँ पर प्रबल फ्रीक्वेंसी के साथ देखा गया है। प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा से कथन बागमती बेसिन के बारे में सही नहीं है या है? ध्यान रखिएगा, फिर से पूछा गया है बागमती बेसिन के बारे में, और क्या पूछा गया है कि कौन सा कथन सही नहीं है या है। कथन क्या है, बागमती नदी भूटान से होते हुए बिहार में प्रवेश करती है। बागमती बेसिन गंगा नदी के बाएं किनारे में स्थित है। कूट है केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक और ना ही दो। तो सबसे पहले देखेंगे बागमती नदी की लोकेशन को, फिर देखेंगे कि यह किस देश से होते हुए बिहार में प्रवेश करती है और बागमती बेसिन गंगा नदी के किस किनारे में या किस हिस्से में स्थित है। तो आइए देखें बागमती बेसिन की लोकेशन। तो यह बेसिन वाला मैप है जिसमें बागमती बेसिन को हम देखें तो यह है बागमती बेसिन, जो कि नेपाल से होकर बिहार में प्रवेश कर रही है। आप देख पा रहे होंगे यह है नेपाल, और हमारे कथन में क्या है, भूटान। यानी भूटान ना होकर इसका सही जवाब क्या हो जाएगा कि बागमती नदी भूटान से नहीं जबकि नेपाल से होकर बिहार में प्रवेश करती है। बागमती बेसिन गंगा नदी के बाएं किनारे में स्थित है। इसे भी देखने के लिए सबसे पहले देखेंगे गंगा नदी की लोकेशन, और यह भी देखेंगे साथ में कि गंगा नदी कैसे प्रवाहित होती है।
गंगा नदी दरअसल यह गंगा नदी है और इसका प्रवाह पूर्व से पश्चिम ना होकर पश्चिम से पूर्व है, यानी गंगा नदी इस दिशा से इस दिशा की ओर प्रवाहित होती है। तो जब यह इस दिशा से ऐसे प्रवाहित हो रही है, यानी यह हिस्सा इसका दायां हिस्सा कहलाएगा और यह हिस्सा बायां हिस्सा कहलाएगा। तो बागमती नदी किस हिस्से में स्थित है? बाएं हिस्से में स्थित है या गंगा नदी के बाएं किनारे में बागमती नदी स्थित है। यदि हम कथन की बात करें, तो कथन को देखें तो बागमती बेसिन गंगा नदी के बाएं किनारे में स्थित है, यह बिल्कुल सही हो जाएगा। लेकिन पूछा क्या गया है कि कौन सा कथन सही नहीं है, यानी यहाँ पर पहला कथन सही नहीं है, इसलिए केवल एक इसका सही जवाब होगा। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ और अगली खबर देख लेते हैं। अगली खबर है, सीतामढ़ी में किसानों और मजदूरों ने शुरू किया अनिश्चितकालीन धरना। प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन क्या है? यह शहर प्राचीन मगध साम्राज्य में एक बड़ा बौद्ध मठ था। और दूसरा कथन है, प्रसिद्ध बड़गांव सूर्य मंदिर और ब्लैक बुद्ध मंदिर इसी शहर में स्थित हैं। आपको बताना है उपर्युक्त कथन निम्नलिखित में से बिहार के किस जिले के बारे में सही है। यदि आप दूसरे कथन पर गौर करें, क्योंकि दूसरा कथन क्या पूछा गया है, स्पष्ट रूप से यह तथ्यात्मक है कि बड़गांव सूर्य मंदिर और ब्लैक बुद्ध टेम्पल ये कहाँ पर है, तो आप बता पाएंगे कि ये दोनों कथन किस जिले के बारे में कहा जा रहा है। तो यदि हम देखें कि बड़गांव सूर्य मंदिर और ब्लैक बुद्ध मंदिर कहाँ पर है, तो यह बिहार के नालंदा जिले में स्थित है। यानी यहाँ पर जो दोनों कथन कहे गए हैं वह बिहार के नालंदा जिले के बारे में कहे गए हैं। और पहला कथन क्या है कि प्राचीन मगध साम्राज्य में एक बड़ा बौद्ध मठ था, यह कथन भी बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए नालंदा। आइए नालंदा की लोकेशन देख लेते हैं हम मैप में। तो यह है बिहार का जिलेवार मैप, जहां पर यदि हम नालंदा की लोकेशन देखें तो यह बिहार का नालंदा जिला। और नालंदा जिला किसके साथ अपनी सीमा साझा करता है, तो आप देख पा रहे होंगे यह पटना, लखीसराय, शेखपुरा, नवादा, गया, जहानाबाद के साथ अपनी सीमा साझा करता है। तो इस सवाल का सही जवाब क्या है? ऑप्शन ए नालंदा। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ और अगला सवाल देखते हैं, अगली खबर को देखते हैं। खबर है पूर्णिया में किसान को यूट्यूब से सिखाई गई ड्रैगन फ्रूट की खेती, जिससे उसकी खेती वहां पर बढ़ गई है और इन्हें यहाँ पर लाभ प्राप्त हो रहा है किसानों को। प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस जिले की सीमा पश्चिम बंगाल से नहीं लगती है? ऑप्शन क्या है? किशनगंज, कटिहार, पूर्णिया, अररिया। ध्यान रखिएगा, पूछा गया है पश्चिम बंगाल से लगने वाले जिलों की सीमा बिहार में, और क्या पूछा गया है? नहीं लगती है। तो आपको बताना है कि कौन सा जिला है जिसकी सीमा पश्चिम बंगाल से नहीं लगती है। आइए देखते हैं मैप में किशनगंज, कटिहार, पूर्णिया और अररिया की लोकेशन को, जिससे आप बता पाएंगे कि वह कौन सा जिला है जो पश्चिम बंगाल के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता। तो यह है किशनगंज, यह है पूर्णिया, कटिहार और यह है अररिया। आप स्पष्ट तौर पर देख पा रहे होंगे। तो यह है किशनगंज, पश्चिम बंगाल के साथ सीमा साझा करता है। वहीं पूर्णिया भी पश्चिम बंगाल के साथ अपनी सीमा साझा कर रहा है। वहीं कटिहार जिला की सीमा भी वेस्ट बंगाल या पश्चिम बंगाल से लगती है। जबकि हम अररिया की बात करें तो आप देख पा रहे होंगे यह किशनगंज और पूर्णिया के पीछे साइड है, यानी यह पश्चिम बंगाल के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता, जबकि यह नेपाल के साथ अपनी सीमा साझा करता है। लेकिन सवाल में पूछा गया है कि पश्चिम बंगाल से सीमा साझा ना करने वाला जिला कौन सा है, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी अररिया इसका सही जवाब होगा। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ और अगली खबर देखते हैं। अगली खबर है, बिहार में गंगा नदी पर बनेगा नया पुल, बेगूसराय से पटना का सफर होगा आसान। यहाँ पर सवाल फ्रेम किया गया है गंगा नदी के संदर्भ में। प्रश्न है, बिहार के किस जिले में गंगा नदी सबसे लंबी है? ऑप्शन है भागलपुर, कटिहार, पटना या बेगूसराय। तो चूंकि हमें जानना है कि बिहार के किस जिले में गंगा नदी की लंबाई सबसे ज्यादा है, इसके लिए हमें देखना पड़ेगा कि गंगा नदी बिहार के कितने कौन-कौन से जिलों से होकर जा रही है, और फिर हम बता पाएंगे स्पष्ट रूप से कि गंगा नदी की लंबाई किस जिले में सर्वाधिक है। क्योंकि ऑप्शन में चार जिले हैं तो हमें विचार करना है इन चारों जिलों के संदर्भ में, भागलपुर, कटिहार, पटना और बेगूसराय। आइए मैप में देखते हैं गंगा नदी की लोकेशन। यह है मैप और यह है गंगा नदी जिसका प्रवाह क्षेत्र है यह। आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि गंगा नदी बिहार के कितने जिलों से सीमा साझा करती है या कितने जिले गंगा नदी के प्रवाह क्षेत्र में आते हैं, आपको यह कमेंट सेक्शन में बताना है। इसे हम यदि और जूम करके देखें कि गंगा नदी दरअसल कितने जिलों के साथ सीमा साझा कर रही है, तो स्पष्ट रूप से आप यहाँ पर देख भी पाएंगे। यदि हम चारों ऑप्शन पर चर्चा करें, क्योंकि सवाल में चार ऑप्शन दिए हुए हैं, कौन-कौन से? भागलपुर, कटिहार, पटना और बेगूसराय। तो आइए सबसे पहले देखते हैं हम कि यहाँ पर भागलपुर कहाँ है। यह है भागलपुर की लोकेशन और भागलपुर यहाँ से यहाँ तक गंगा नदी के साथ यहाँ पर अपनी सीमा बना रहा है, यानी गंगा नदी भागलपुर में ऐसे यहाँ पर प्रवाह हो रही है, प्रवाहित हो रही है। वहीं अगला जो ऑप्शन है वह है बेगूसराय। तो गंगा नदी बेगूसराय में यहाँ से यहाँ तक प्रवाहित हो रही है। ऑप्शन है पटना, पटना में यह यहाँ से यहाँ तक प्रवाहित हो रही है। और हमारा एक और ऑप्शन था यहाँ पर कटिहार। तो यहाँ पर आइए देखते हैं कटिहार के बारे में कि कटिहार कहाँ पर है। तो यह है कटिहार। कटिहार के साथ गंगा नदी यहाँ से यहाँ तक अपनी सीमा साझा करती है। यदि हम इन चारों सीमाओं को देखें तो आप स्पष्ट रूप से इस मैप में दिख रहा है कि सर्वाधिक सीमा पटना के साथ साझा हो रही है, यानी गंगा नदी का प्रवाह क्षेत्र पटना में सबसे ज़्यादा है, इसकी लंबाई पटना में सबसे ज़्यादा है। तो इस सवाल का यदि सही जवाब देखें या सही जवाब ढूंढें तो इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन सी पटना। इन चार ऑप्शन में पटना सबसे सही जवाब है। यहाँ पर गंगा नदी का प्रवाह क्षेत्र सबसे लंबा है। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। अगला जो सवाल है वह आपके लिए।
अभ्यास प्रश्न के रूप में है। सवाल क्या है? केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के अनुसार बिहार में प्रदूषण की स्थिति बहुत खतरनाक हो गई है। यह इसकी खबर है। खबर के आधार पर ही सवाल बनाया गया है। सवाल है, बिहार का सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति संख्या वाला जिला कौन सा है? हमारे ऑप्शन क्या है? शिवहर, पश्चिमी चंपारण, गया और नवादा। तो इस सवाल का सही जवाब कमेंट सेक्शन में देना ना भूलें। इसके साथ ही दृष्टि आईएएस ने अपने एक नए चैनल की शुरुआत की है जिसका नाम है दृष्टि आईएएस शॉर्ट्स। चूंकि एक मिनट में आपको यहाँ पर बहुत अधिक सारगर्भित जानकारी दी जाएगी, तो दृष्टि आईएएस शॉर्ट्स के चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। पढ़ते रहिए, रिवीजन करते रहिए। शुक्रिया।